प्रणाम भोजपुरिया जहान, प्लैनेट भोजपुरी में राउर स्वागत्बा, भोजपुरी दुनिया से जुडल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर, चैनल के सब्सक्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग। प्लैनेट भोजपुरी के दरसर्क लोग के हम पर नाम करतानी, गायक भरत बागी के तरफ से, और आज हमके बहुत ही खूसी के बाद वा, कि आज आप लोग के असिरवाद मिला था इतना अच्छा, आज मुंबई के प्रांगन में एक छोटा सा इस्टूडियो खूलल, आप लोग के असिरवाद से, जिकर मेन किरिदार अगर देखा जाओ, तो हमारे धीरज भी आ है, धीरज तिवारी जी, उनके सपोर्ट से, ये जो इस्टूडियो इतना बड़ा खड़ा किया गया, और बहुत अच्छा है, और आप लोग से निवेदन है कि आप लोग आईए, यहाँ पर अपना काम करवाईए, बढ़िया से टाइम टू टाइम काम मिलेगा, ये मैं वाधा करता हूँ आप लोगों से, और मैं खारा उतरूँगा आप लोगे जुबान पर, तो मैं यही काना च खाल मिलेगा था है, ये मेलना लोगे जाया यीवे जोगे ऑलन दाता हूँ बढ़िया से, भवाईषा आप लोगे, भवाई दाता है यही काना, चाहिका शुबान पर लोगे जहाईए, बढ़िया से, जलोगे हमे तो मैं गुच्चरवे बलभी इया आप लोगे माई भंऴ तोड़ा सा इस्टूडियो बना बनावत बनावत थोड़ासा बहुत वेहननत हो बिल्वा और गाला के प्रोब्लम हो विल्वा दौण अपान ज़ील हैं, अप dellी परी होगी, इसे ही आप लोग इन जबन रहे हैं हम जीला जवनपुट से कमलेश कींगे यादो, हम भोजपूरी सिंगर है, हम जल्द ही अपना भोजपूरी कदम रखे हैं सब से पहले हम समस्त बहुच बुरी जन को प्रणाम करते हैं और आज ए हाइपी इस्टूडियो में आके हमें बहुत खुसी हुई हमारे भाई धीरेज दिवारी सामसे जब मुलाकात हुई तो ऐसा मुझे लगा कि सच में हमारा सगा भाई हमसे मिला बहुत खुसी हुई और यह भी सिंगिंग का हभी बात किये हमसे इसलिए मुझे और अच्छा लगा और बाद में इसने बोला कि हमें इस्टूडियो ओपिन करना है लेकिन मुझे विश्वास नहीं था कि इतना जल्दी एक अदम रखेंगे और इनका सपना पूर हुआ महातारिश से मेरा किरपा है कि इसे तरक्य करते रहें और आज मुझे बहुत बड़ी खुसिये मिली कि आज मैं मुंबई में आके इस मुकाम पे पहुंचा हूँ यह कभी सोचा नहीं था मैं हो लिया में ता छोड़ी के जात बाड़ू जान तू ता हो लिया में छुके ता गालिया के लाईतिया भीरिया ये रानी डोलिया में ता छोड़ी के जात बाड़ू जान तू ता हो लिया में